नमस्कार दोस्तों, आज आपका हमारे यूट्यूब चैनल में बहुत-बहुत स्वागत हैं। आप रोज हमें याद करते हो और हम आपके लिए कुछ ना कुछ नया लेकर आने की कोशिश करते हैं। ताकि आपको और जल्दी रिजल्ड मिल जाए। जिनके काम फसे हुए हैं या घर में बहुत ज़्यादा तकलीफ हैं या घर में लड़ाई जगड़े चल रहे हैं। तो दोस्तों, उनसे कैसे चुटका आप आजा सकता है। तो दोस्तों, आज आपसे हम कुछ नई बाते कहेंगे, कुछ नया उपाय सिखाएंगे, जो हम आपसे शेयर करना चाहते हैं। अक्सर आपने ये सुना होगा कि कोई चीज को बाटने से कोई बढ़ती है, तो हम आपको वशिकरन की विधी बताते हैं। क्योंकि हम चाहते हैं कि आपके घर में भी सुक शान्ती हो और आपका भी कोई रूटा हुआ मान जाए। तो आज हम वशिकरन की आपको बहुत ही आसान विधी बताएंगे, ताकि कोई इनसान या व्यक्ति आपसे रूटा हुआ ना रहे। दोस्तों क्या आपको पता है कि कपूर से भी किया जा सकता है वशिकरन। जी हाँ दोस्तों आपके घर में कलेश रहता है या नगेटिविटी रहती है या फिर आप किसी को वश में करना चाहते हैं तो आप ये विधी जरूर करें। तो दोस्तो इस कारे को करने के लिए आपको एक कपूर की टिक्की लेनी है जो की अक्सर घर में पड़ी रह होती है या फिर आप मार्किट से लेकर आ सकते हैं और उसे अपने हाथ में रखकर आपने 21 बार एक मंतर का उच्चारन करना है और फिर उसके बाद आपने इसे घर पर किसी भी कटोरी के अंदर कपूर को जला दे और यकीन मानिये इस टोटके के एक घंटे के अंदर वो इनसान आपके वश में हो जाएगा और आपकी सारी बाते मानने लगेगा अगर आप भी चाहते हैं कि ऐसा हो कि वो आपके बस में हो जाए तो आप स्क्रीन पर दिये गए नंबर पर कॉल करें हमारी गुरू माताजी से अपने नाम के अनुसार अपनी राशी के अनुसार अपना मंत्र ले सकते हैं आप दोस्तों अगर आप किसी भी कारणवश ये कार्रे करने में असमर्थ हैं तो आप ये कार्रे गुरू माताजी से भी करवा सकते हैं तो दोस्तों देर न करें, जल्दी से ही हमारे गुरू माता जी को कॉल करें या वाटसप करें जै माता दे